हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास आठवीं की प्रश्नावली 3.3 के सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। इससे पहले हमने प्रश्नावली 3.2 के सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया है। अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, या फिर उसका जो लिंक है वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रश्नावली 3.3 का पहला क्वेश्चन दिया है, ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है यानी पैरेललोग्राम है, और समांतर चतुर्भुज के जो गुण हैं उनका प्रयोग करना है और इसके चारों क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो चलिए इसके सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। तो बच्चों, इस क्वेश्चंस को, इस क्वेश्चन को करने से पहले आपको समांतर चतुर्भुज के जो गुण हैं, प्रॉपर्टी हैं, वो पता होनी चाहिए। तो पहली प्रॉपर्टी क्या है, जो समांतर चतुर्भुज होता है उसकी आमने सामने की भुजाएं यानी अपोजिट जो साइड्स हैं वो क्या होनी चाहिए, समांतर व समान यानी पैरेलल व इक्वल होनी चाहिए। मतलब ये भुजा इसके समान होनी चाहिए, मतलब इसकी माप और इसकी माप क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। और साथ में, और साथ में ये क्या होनी चाहिए, समांतर भी होनी चाहिए। अब समांतर क्या होता है, समांतर का मतलब होता है ये रेखाएं कभी भी जो है क्रॉस नहीं करेंगी, इनको कितना भी आगे बढ़ाओ ये कभी स-, जो है क्रॉस यानी काटेंगी नहीं। जैसे रेल की पटरियां होती हैं वो भी एक दूसरे के समांतर होती हैं, वो कभी नहीं काटती हैं, उसी तरह ये भी क्या है, काटेंगी नहीं। तो ये भुजा क्या होगी, इसके बराबर होगी और समांतर होगी, और ये भुजा इसके समांतर होगी। तो इसका मतलब होता है जो पहली प्रॉपर्टी है वो ये वाली है। इसके बाद दूसरी जो प्रॉपर्टी है वो ये है कि सम्मुख कोण समान होते हैं, यानी समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण, सम्मुख कोण कौन से होंगे, ये वाला, ये वाला कोण यानी ए कोण किसके समान होगा, सी के, ए कोण सी के समान होगा, और जो बी कोण है वो किसके समान होगा, डी के समान होगा। तो इन्हीं को क्या कहते हैं हम, सम्मुख कोण कहते हैं। इसके बाद तीसरा जो गुण है, संगत कोणों का योग 180 होता है। तो संगत यानी करस्पॉन्डिंग जो कोण होते हैं वो क्या होते हैं, उनका योग क्या होता है, 180 होता है। यानी ये वाला कोण है और ये वाला कोण है, इन दोनों कोणों का योग हमेशा क्या होगा, 180 होगा। या फिर इसका संगत कोण ये भी है तो इन दोनों का योग भी 180 होगा, या फिर इन दोनों का योग भी क्या होगा, 180। तो ये आपस में जो कोण होते हैं वो क्या होते हैं, संगत कोण या आसन्न कोण होते हैं। तो संगत कोण कह लो चाहे आसन्न कोण कह लो, तो यहाँ पे इसको आसन्न कोण भी हम कह सकते हैं। तो ये आसन्न कोण, आसन्न कोणों का योग क्या होता है, 180 होता है। और इसका लास्ट जो गुण है वो ये है कि विकर्ण जो है एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, मतलब बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को। यानी ये जो विकर्ण हैं दोनों ए, ए सी और बी डी, ए सी और बी डी ये जो विकर्ण हैं वो एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। यानी ओ डी है वो ओ बी के बराबर होगा और ओ ए क्या किसके बराबर होगा, ओ सी के बराबर होगा। तो चलिए इसका पहला जो क्वेश्चन है ए डी के बराबर क्या होगा। तो ए डी क्या है, देखिए ए डी ये वाली भुजा है, तो ए डी के सामने वाली भुजा कौन सी है, बी सी। तो ए डी के सामने वाली भुजा बी सी क्या होगी, इसके बराबर होगी। तो इसका बराबर क्या हो जाएगा, बी सी हो जाएगा। अब देखिए ये किसका चिन्ह होता है, कोण का चिन्ह होता है, मतलब कोण डी सी बी, जिस कोण को लेते हैं वो बीच में होता है। यानी सी देखिए सी कहाँ पर है, ये डी सी बी, ये वाला कोण किसके बराबर होगा। अब देखिए सम्मुख कोण क्या होते हैं, समान। अब इसके सामने वाला यानी इसके मुंह के सामने कौन सा कोण है, ए है, यानी हम क्या कह सकते हैं, डी ए बी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, डी सी बी किसके बराबर होगा, कोण डी ए बी, कोण डी ए बी। अब देखिए डी ए बी कह लो चाहे बी ए डी कह लो, बात एक ही है, या तो डी ए बी कह लो चाहे बी ए डी कह लो, बात क्या है, एक ही है। अब देखिए ओ सी के बराबर क्या होगा, ओ सी क्या है, ये विकर्ण है। देखिए ओ सी यहाँ से लेके यहाँ तक ये क्या है, विकर्ण है। और ओ सी के बराबर क्या हो जाएगा, ओ ए, क्या हो जाएगा, ओ ए हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए एम, एम कोण डी ए बी, एम का मतलब क्या है यहाँ पे, मेजर, मेजरमेंट यानी मापना, यानी कोण डी ए बी की माप प्लस कोण सी डी ए की माप किसके बराबर होगी। अब देखिए डी ए बी कहाँ है, डी ए बी मतलब इस कोण का योग और साथ में सी डी ए, कौन सा सी डी ए मतलब ये वाला कोण और ये वाला कोण। अब ये वाले कोण कैसे हैं, आसन्न कोण है या संगत कोण है, और इनका योग हमेशा क्या होता है, 180 होता है। तो इसका क्या हो जाएगा, 180 आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। तो बच्चों अगला क्वेश्चन है, निम्न समांतर चतुर्भुजों में एक्स, वाई और जेड के मानों को ज्ञात कीजिए। तो हमको पता होना चाहिए, जो गुणधर्म मैंने आपको बताए हैं उन्हीं के आधार पर इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए ये 100 दे रखा है, ये जो ए बी सी कोण है वो किसके बराबर होगा, वाई के बराबर होगा। क्यों होगा, क्योंकि ये कैसे कोण है, सम्मुख कोण है। तो वाई बराबर क्या हो जाएगा, वाई बराबर किसके बराबर हो जाएगा, कोण ए बी सी के। वाई किसके बराबर होगा, कोण ए बी सी के, और ए बी सी क्या दे रखा है, 100 दे रखा है। इसका मतलब वाई का मान कितना आ गया, 100 आ गया। वाई का मान क्या आ गया, 100 आ गया। क्यों हो, क्यों बराबर होगा ये, क्योंकि ये सम्मुख कोण है। क्या है, सम्मुख कोण। तो इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं। वाई का मान आ गया। अब हमें ये पता है कि वाई और जेड का योग क्या होगा, 180 होगा, क्योंकि ये कैसे कोण है, आसन्न कोण है, और आसन्न कोणों का योग क्या होता है, संगत कोणों का योग क्या होता है, 180 होता है। यानी कि वाई प्लस जेड बराबर क्या होगा, 180 होगा। क्यों होगा, क्योंकि ये संगत कोण है। क्या है ये, संगत कोण है। अब संगत कोण है, देखिए वाई का मान हमने निकाला है 100, अब जेड का हमें पता नहीं है, और बराबर में क्या है, क्या होगा इनका योग, 180 होगा। ये 180 है। अब 180, अब देखिए यहाँ से जेड का मान निकालेंगे तो ये 180, ये 100 इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो जेड का मान कितना आ जाएगा, 80 आ जाएगा। जेड का मान क्या आ गया, 80 आ जाएगा। अब देखिए जो जेड है वो एक्स के बराबर होगा। क्यों होगा, क्योंकि ये क्या है, संगत कोण है। एक्स बराबर किसके होगा, जेड के, और जेड का मान क्या है, 80 है। क्यों बराबर है, क्योंकि ये भी क्या है, सम्मुख कोण है, सम्मुख कोण। तो x का मान यहाँ से क्या आ जाएगा, 80 आ जाएगा। तो x का मान आ गया 80, y का मान आ गया 100 और z का मान आ गया 80। तो इस तरह से इसका जो आंसर है वो हम हमारा सॉल्व हो गया। इसके बाद देखिए दूसरा क्वेश्चन है, दूसरे को भी हम सिद्ध कर सकते, निकाल सकते हैं। तो बच्चों इसी का दूसरा क्वेश्चन है, ये भी एक समांतर चतुर्भुज है। अब इसमें हमको क्या है, जो दे रखा होता है उसी से हम निकालेंगे। देखिए ये 50 दे रखा है और ये कोण कौन सा है, ए डी सी है। अब ए डी सी किसके बराबर होगा, कोण इस वाले के, ए बी सी के। तो कोण ए बी सी बराबर किसके होगा, ए डी सी के, ए डी सी के होगा। किसके होगा, ए डी सी के होगा, और जो कि कितना है, 50 है। अब ये, ये कोण इसके बराबर क्यों है, क्योंकि ये कैसा कोण है, शीर्षाभिमुख कोण है। तो यहाँ पे नीचे लिख, सॉरी कैसा है, सम्मुख कोण है, तो मैंने नीचे लिख दिया है सम्मुख कोण। तो ये सम्मुख कोण के बराबर, सम्मुख कोण के वजह से बराबर है। अब देखिए ये हमारा क्या आ गया, 50 आ गया। अब ये हमें पता है कि ये वाला जो कोण है x, ये किस, इन दोनों का योग x का और 50 का योग क्या होगा, 180 होगा। यानी कि x plus A B C, x plus A B C बराबर क्या होगा, 180 होगा। क्यों होगा, ये संगत कोण है, संगत कोण। देखिए ये वाला कोण, ये वाला कोण और ये वाला कोण जो हमने अभी निकाला है 50, इन दोनों का योग क्या होगा, 180 होगा, क्योंकि ये कैसे कोण है, संगत कोण है, साथ वाले कोण हैं। अब देखिए x का हमें पता नहीं है और ए बी सी का मान हमें कितना निकाला है, 50 निकाला है। ए बी सी का मान कितना है, 50 है, और बराबर में क्या है, 180 है। तो यहाँ से x का मान कितना आ जाएगा, 180 में से हम 50 घटा देंगे तो x का मान कितना आ जाएगा, 0, 8 में से 5 जाएगा तो 3 बचेगा, यानी एक सौ तीस क्या हो जाएगा, इसका मान आ जाएगा। तो x का मान क्या आ गया, एक सौ तीस आ गया। अब ये एक सौ तीस है तो y का मान भी क्या होगा, एक सौ तीस होगा। तो x किसके बराबर होगा, y के बराबर होगा, और x का मान कितना है, एक सौ तीस है। तो ये भी क्या आ जाएगा, y का मान भी क्या आ जाएगा, एक सौ तीस आ जाएगा। क्यों आ जाएगा, ये भी क्या है, सम्मुख कोण है, ये सम्मुख कोण है। तो इस तरीके से इसका भी मान आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं x का मान हमारा क्या आ गया। अब देखिए z का निकालना है, z का, z का निकालना है तो z का देखिए ये पूरी सरल रेखा है, ये क्या है, पूरी सरल रेखा, और सरल रेखा एक सौ अस्सी की होती है। अब ये एक सौ अस्सी की है और ये पचास की है, तो हम क्या करेंगे, एक सौ अस्सी में से पचास घटा देंगे तो कितना आ जाएगा जेड का मान। तो देखिए घटाते हैं तो यहाँ पे ये सरल जो रेखा है इन दोनों का योग क्या होगा, एक सौ अस्सी होगा। ये पूरी मिला के, मतलब ये वाला कोण और ये वाला कोण मिला के क्या होगा, एक सौ अस्सी होगा। क्यों होगा, क्योंकि ये सरल रेखा है। तो मतलब क्या होगा, मतलब कि पचास प्लस जेड दोनों को मिला के क्या होगा, एक सौ अस्सी होगा। क्यों होगा, क्योंकि ये सरल रेखा है। सरल रेखा हमेशा कैसी होती है, एक सौ अस्सी की। तो यहाँ से जेड का जो मान आएगा वो एक सौ अस्सी माइनस पचास, यानी जेड का मान कितना आ जाएगा, एक सौ तीस आ जाएगा। तो इस तरीके से ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे तीस मान आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन। तो बच्चों अगला क्वेश्चन है, इसमें भी x का मान, y का मान और z का मान हमको निकालना है। तो सबसे पहले देखिए ये तीस दे रखा है और यहाँ पे देखिए ये नब्बे दे रखा है। ऐसा जब भी साइन देखते हैं, ऐसा चिन्ह होता है वो नब्बे डिग्री का होता है। अब देखिए ये नब्बे का है तो इसके सामने वाला जो शीर्षाभिमुख कोण होता है, जैसे दो रेखाएँ क्रॉस करती हैं तो इनके जो आमने सामने के जो कोण होते हैं वो कैसे कोण होते हैं, शीर्षाभिमुख कोण होते हैं, यानी वर्टिकली अपोजिट एंगल जो होते हैं वो क्या होते हैं, समान होते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसका जो नाम है वो मैं दे देता हूँ, ए बी सी डी क्या है, ये समांतर चतुर्भुज है और ये क्या है, ओ है। तो इससे हम कह सकते हैं कि कोण जो ए ओ बी होगा, कोण ए ओ बी होगा वो किसके बराबर होगा, कोण सी ओ डी या एक्स के। सी ओ डी क्या है, एक्स है। तो ए ओ बी किसके बराबर होगा, एक्स के, और ये नब्बे का है ए ओ बी, तो एक्स भी क्या हो जाएगा, नब्बे का। तो यहाँ से एक्स का मान कितना आ जाएगा, नब्बे आ जाएगा। और दूसरी बात देखिए ये एक्स आ गया हमारा और ये तीस है, ये किसका है, तीस है। और अब देखिए ये क्या बन रहा है, एक त्रिभुज बन रहा है। क्या बन रहा है, त्रिभुज बन रहा है। ये त्रिभुज कौन सा बन रहा है, सी ओ डी। त्रिभुज कौन सा है, सी ओ डी। तो हम क्या करेंगे, त्रिभुज सी ओ डी को ले लेंगे सी ओ डी में। अब हमें पता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग क्या होता है, एक सौ अस्सी होता है। क्या होता है? एक सौ अस्सी होता है। या फिर हम ऐसे भी कह सकते हैं ये समांतर चतुर्भुज है तो ये वाला जो कोण है बाई और ये जेड है वो क्या होगा? बराबर होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये क्या है? एकांतर कोण है। चलिए पहले हम त्रिभुज सी ओ डी में ले लेते हैं। सी ओ डी में देखिए कोण बाई प्लस कोण तीस, सॉरी बाई प्लस तीस, ये वाला कोण ले लिया, प्लस में कौन सा लेंगे हम? एक्स बराबर क्या हो जाएगा, यानी एक्स प्लस वाई प्लस तीस बराबर क्या हो जाएगा? एक सौ अस्सी हो जाएगा। अब वाई का हमें पता नहीं है, ये तीस और एक्स का हमने निकाला है नब्बे, प्लस में क्या है? नब्बे है और बराबर में एक सौ अस्सी। अब देखिए वाई बराबर क्या हो जाएगा? एक सौ अस्सी, नब्बे और तीस कितने हो जाएंगे? एक सौ बीस, और इधर आएगा तो माइनस का एक सौ बीस, यानी वाई का मान क्या आ जाएगा? एक सौ अस्सी में से एक सौ बीस घटाएंगे तो साठ आ जाएगा। तो वाई का मान क्या आ गया? साठ आ जाएगा। अब यहाँ पे जो वाई है वो किसके बराबर होगा? जेड के बराबर होगा, और वाई का मान कितना है? साठ है। क्यों बराबर होगा इसको भी मैं लिख देता हूँ, एकांतर कोण। एकांतर कोण की वजह से। एकांतर कोण क्या होता है? जब दो समांतर रेखाएं, जब दो समांतर रेखाओं को कोई तिर्यक रेखा काटती है, देखिए यहाँ पे बताता हूँ, जब दो समांतर रेखाओं को कोई तिर्यक रेखा काटती है तो जेड की आकृति में जो कोण बनते हैं, जैसे ये वाला जेड, जेड के अंदर जो कोण बनते हैं वो क्या होते हैं? बराबर होते हैं। तो ये तिर्यक रेखा काट रही है तो ये जो जेड बन रहा है तो जेड की आकृति में ये जेड और ये बाई, तो ये क्या होते हैं? बराबर होते हैं। तो बाई का मान क्या आ जाएगा? साठ आ जाएगा। तो बाई और जेड का साठ और एक्स का मान नब्बे आ गया। इसके बाद अगला देखिए, तो बच्चों अगला क्वेश्चन है, इसमें भी देखिए ये समांतर चतुर्भुज है। अब ये अस्सी है, इसको मैं नाम दे देता हूँ ए बी सी डी। अब देखिए कोण जो बी है, कोण बी किसके बराबर होगा? कोण डी के बराबर होगा। क्यों बराबर होगा? क्योंकि ये अब देखिए बी कितना है? अस्सी का है, तो डी भी कितना हो जाएगा? यानी अस्सी का हो जाएगा। अब देखिए कोण बी क्या है, कोण बी, इसको बाई लिख लीजिए, डी, डी की जगह हम क्या लिख लेंगे? बाई। डी क्या है? बाई, यानी कोण बी बराबर बाई बराबर क्या होगा? अस्सी होगा। क्यों होगा? ये सम्मुख कोण है। क्या होगा? सम्मुख कोण है। इसका मतलब बाई का मान कितना आ गया? अस्सी आ गया। अब देखिए ये अस्सी है और ये अस्सी निकल के आ गया बाई का मान, और ये एक्स, अब इन दोनों का योग कितना होगा? एक सौ अस्सी होगा। क्यों होगा? एक्स प्लस वाई बराबर एक सौ अस्सी होगा। क्यों होगा? ये संगत कोण है, ये संगत कोण है और संगत कोण का योग 180 होता है। x का मान हमें पता नहीं और y का मान हमने 80 निकाला है और बराबर में क्या है 180। तो x का मान यहाँ से कितना आ जाएगा, 180 माइनस अस्सी, x का मान क्या आ जाएगा, 100 आ जाएगा। x का मान कितना आ गया, 100 आ गया। अब देखिए ये 100 है तो ये वाला भी जो कोण है वो कितना होगा, 100 होगा। ये वाला जो कोण है वो कितना हो जाएगा, 100 हो जाएगा। देखिए ये x का मान 100 निकल के आ गया, तो इसके सामने वाला सम्मुख कोण ये भी 100 का होगा। अब ये पूरी सरल रेखा कितनी है, 180 की होगी, यानी कि मैं ऐसे लिख सकता हूँ, देखिए ये पूरी सरल रेखा 180 की है, तो मैं यहाँ पे ऐसे लिख सकता हूँ जेड प्लस सौ, जेड प्लस सौ बराबर एक सौ अस्सी। कैसे लिख सकता हूँ, ये पूरी जो लाइन है, ये पूरी यहाँ से लेके ये पूरी लाइन जा रही है वो 180 की है। अब यहाँ पे ये किस किस लाइन से बनी है, किस किस कोण से बनी है, जेड से बनी है और सौ डिग सौ से बनी है। तो यानी जेड प्लस सौ बराबर एक सौ अस्सी। तो यहाँ से जेड का मान कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी माइनस सौ, तो जेड का मान क्या आ जाएगा, अस्सी आ जाएगा। एक सौ अस्सी में से सौ घटाएंगे तो अस्सी आ जाएगा। तो जेड का मान, एक्स का मान और वाई का मान निकल के आ गया। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन। तो बच्चों अगला क्वेश्चन है, देखिए पांचवा क्वेश्चन। इसमें क्या कह रहा है, ये एक्स है, ये वाई है और ये जेड है, इनके मान निकालने हैं। तो सबसे पहले देखिए इसको ए मान लो, इसको बी मान लो और इसको सी मान लो और इसको डी मान लो। अब यहाँ पे ये जो बाई को बी कोण है वो बाई के बराबर होगा। क्यों होगा, क्योंकि ये कैसे कोण है, सी सॉरी सम्मुख कोण है। क्यों होगा, देखिए कोण बी बराबर किसके होगा, कोण बाई के, और ये बी कितना है, ये बी है एक सौ बारह का, एक सौ बारह डिग्री का है। इसका मतलब यहाँ से हमारा जो बाई का मान है वो कितना निकल के आ गया, एक सौ बारह डिग्री आ गया। अब देखिए ये बाई का मान आ गया, और अब यहाँ पे ये जो बाई का मान है वो किसके बराबर होगा, इस पूरे कोण के बराबर होगा। देखिए ये पूरा कोण जो ए है इस पूरे ए के बराबर होगा, मतलब बाई सॉरी इन दोनों का योग, मतलब बाई का योग और इस पूरे कोण का योग कितना होगा, एक सौ अस्सी होगा। क्यों होगा, क्योंकि ये संगत कोण है। ये कैसे कोण थे, सम्मुख कोण थे। इनके सामने जरूर लिखना, आपको समझ में तो आ जाएगा। देखिए इन दोनों का योग क्या होगा, एक सौ अस्सी होगा, मतलब बाई का योग प्लस कोण ए का योग, पूरा ए जो है ये वाला पूरा ए जो कोण है इसका योग कितना होगा, एक सौ अस्सी होगा। क्यों होगा, क्योंकि ये संगत कोण है। कैसे कोण है, ये संगत कोण है। अब देखिए ये जो बाई है प्लस ए किससे बना है, ए किस किस से बना है, एक तो जेड है इसमें, एक तो जेड है और एक क्या है, चालीस है। तो कोण ए किससे बना है, जेड प्लस चालीस से, जेड प्लस चालीस से ही तो ये पूरा बना है और बराबर में क्या है एक सौ अस्सी। अब देखिए यहाँ पे बाई का मान क्या निकल के आया है हमारा, एक सौ बारह आया है, तो एक सौ बारह लिख दिया प्लस जेड प्लस चालीस बराबर क्या है एक सौ अस्सी। अब यहाँ पे जेड बराबर देखिए चालीस और एक सौ बारह कितने हो जाएंगे, एक सौ बावन हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, एक सौ बावन हो जाएंगे। तो एक सौ अस्सी में से हम एक सौ बावन को इधर लेके आएंगे तो माइनस का हो जाएगा। तो यहाँ से जेड का जो मान आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, जीरो, दस में से दो घटाएंगे तो आठ, सात में से पाँच घटाएंगे तो दो, एक में से एक घटाएंगे तो जीरो। तो जेड का मान यहाँ से कितना आ जाएगा, अट्ठाईस आ जाएगा। अब देखिए जेड का मान आ गया, वाई का मान आ गया। अब एक्स का मान क्या होगा, देखिए ये जो समांतर रेखाएं हैं ये दोनों सी डी समांतर किसके है, ए बी के, ए बी समांतर सी डी के है। जब समांतर रेखाओं को कोई तिर्यक रेखा काटती है, ये तिर्यक रेखा काटती है तो जेड की जो आकृति में बनते हैं वो कैसे होते हैं, एकांतर कोण होते हैं और वो क्या होते हैं, बराबर होते हैं। मतलब एक्स जो है वो जेड के बराबर होगा, एक्स किसके बराबर होगा, जेड के बराबर। और जेड कितना निकल के आया है, अट्ठाईस का, यानी कि एक्स का मान कितना आ जाएगा, अट्ठाईस आ जाएगा। तो एक्स का मान अट्ठाईस, जेड का मान अट्ठाईस और वाई का मान एक सौ बारह हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, और यहाँ पे लिख देता हूँ मैं ये x बराबर z किस क्यों बराबर है, क्योंकि ये एकांतर कोण है। कैसे कोण है ये, एकांत, एकांतर कोण। अगला देखिए, तो बच्चों अगला क्वेश्चन है, क्या एक चतुर्भुज ए बी सी डी समांतर चतुर्भुज हो सकता है यदि कोण डी प्लस बी बराबर एक सौ अस्सी हो। मतलब कोई ए बी सी डी एक चतुर्भुज दे रखा है जिसका कोण डी, जिसका कोण डी प्लस बी, जिसका कोण डी प्लस बी एक सौ अस्सी हो। अब देखिए इन दोनों का कोण एक सौ अस्सी हो, अब इन दोनों का कोण एक सौ अस्सी भी हो सकता है और एक सौ अस्सी से ज़्यादा भी हो सकता है। तो इस कंडीशन में समांतर चतुर्भुज हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। सिर्फ एक ही कंडीशन में क्या है, ये चतुर्भुज हो सकता है समांतर, जब ये वाला कोण क्या हो नब्बे डिग्री का हो और ये भी कोण नब्बे डिग्री का होना चाहिए, तभी तो नब्बे और नब्बे क्या होने चाहिए, एक सौ अस्सी। अगर कोई ऐसा त्रिभुज आ जाएगा, ऐसा समांतर चतुर्भुज आ जाएगा, तो इसमें देखिए ये भी क्या है नब्बे से ज़्यादा है और ये भी नब्बे से ज़्यादा है, और नब्बे नब्बे से ज़्यादा होंगे दोनों, तो इन दोनों का योग क्या है कभी भी एक सौ अस्सी डिग्री नहीं आएगा। इसका मतलब एक सौ अस्सी कब हो सकता है, जब ये भी नब्बे का हो और ये भी नब्बे का हो, और ये सिर्फ वर्ग और आयत में ही संभव है, वर्ग और आयत में। क्यों? क्योंकि वर्ग और आयत के प्रत्येक कोण क्या होते हैं, नब्बे नब्बे डिग्री के होते हैं। तो ऐसा सिर्फ एक ही कंडीशन पर संभव है। तो इसमें हम क्या लिखेंगे, ये समांतर चतुर्भुज हो सकता है, यह समांतर चतुर्भुज, चतुर्भुज हो सकता है। तो सकता है इसलिए लिखा है क्योंकि एक ही कंडीशन में हो सकता है। यह समांतर चतुर्भुज हो सकता है और नहीं भी, तो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। इसके बाद देखिए दूसरा क्वेश्चन है बच्चों, दूसरा क्वेश्चन है जिसमें देखिए ए बी बराबर डी सी, ए बी बराबर डी सी क्या है, आठ सेंटीमीटर की दी हुई है। मतलब ए बी और डी सी मतलब ये बराबर इसके है और ये दोनों क्या है, आठ आठ सेंटीमीटर की दे रखी है। और ए डी चार की है, ये वाली क्या है, चार की है, और ये क्या है, चार पॉइंट चार की है। अब देखिए समांतर चतुर्भुज की परिभाषा क्या होती है, समांतर चतुर्भुज की जो आमने सामने की भुजाएँ होती हैं वो हमेशा समान होती हैं। अब देखिए इसमें क्या है, ये तो सिर्फ ये वाला, ये वाली जो भुजा है वो समान है, लेकिन ये समान नहीं है, ये समान नहीं है। तो ये इसमें क्या लिखेंगे हम कि ये समांतर चतुर्भुज नहीं हो सकता। तो इसमें हम क्या लिख देंगे, नहीं, नहीं, क्योंकि भुजाएँ बराबर होती हैं। समांतर चतुर्भुज की, समांतर, समांतर चतुर्भुज की, समांतर चतुर्भुज की साम, आमने सामने की भुजाएँ, सामने आमने की, आमने सामने की भुजाएँ क्या होती हैं, समान होती हैं, भुजाएँ समान होती हैं। तो इस तरह से हम लिख सकते हैं कारण में, या फिर आप डायरेक्ट नहीं भी लिख सकते हैं। इसके बाद अगला है इसमें कोण ए बराबर सत्तर डिग्री का दे रखा है। जो ए वाला कोण है वो कितना है, सत्तर डिग्री का दे रखा है। ये वाला जो कोण है सत्तर का है और सी बराबर पैंसठ का है। ये कितना है, सी कितना है, पैंसठ का। अब समांतर चतुर्भुज में ये वाले जो ये ए और सी कोण है ये सम्मुख कोण है, और सम्मुख कोण हमेशा ही क्या होते हैं, बराबर होते हैं। अब यहाँ पे तो बराबर है ही नहीं, ये सत्तर का है, ये पैंसठ का है, तो ये भी क्या है, समांतर चतुर्भुज नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि लाइन लिख देता हूं मैं, तो मैंने लाइन लिख दी है क्योंकि समांतर चतुर्भुज के हमेशा जो सम्मुख कोण है वो समान होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए। तो बच्चों अगला क्वेश्चन है, एक चतुर्भुज की कच्ची यानी रफ आकृति हमको बनानी है जो कि समांतर चतुर्भुज नहीं है, लेकिन इसके दो सम्मुख कोण क्या है, बराबर हैं। तो इसकी सिर्फ और सिर्फ एक ही कंडीशन होती है। आपने पतंग देखी होगी, पतंग में क्या होता है, दो कोण, ये वाले जो कोण होते हैं वो समान होते हैं, लेकिन ये वाले कोण क्या होते हैं, असमान होते हैं। तो ये समांतर चतुर्भुज नहीं होता है, लेकिन इसमें क्या है, दो सम्मुख कोण क्या होते हैं, समान होते हैं। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, पतंग हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए।
तो बच्चों अगला क्वेश्चन है, किसी समांतर चतुर्भुज के दो आसन्न कोण, दो आसन्न कोण यानी ये वाला कोण और ये वाला कोण, आसन्न क्या होते हैं, पास वाले कोण क्या है, उनका जो अनुपात है वो तीन अनुपात दो है, मतलब उनका जो रेशियो है वो तीन अनुपात दो है। तो समांतर चतुर्भुज की जो चारों कोण हैं उनका हमें माप ज्ञात करना है। तो इसको देखिए कैसे निकालेंगे। तो हमने क्या है, एक समांतर चतुर्भुज बना लिया, इसके दो आसन्न कोण ये वाले ए और बी, इनका जो अनुपात है वो तीन अनुपात दो दे रखा है। तो हम क्या करेंगे, कोण ए को हम तीन एक्स मान लेंगे, माना कोण ए, माना कोण ए बराबर क्या है, हमने तीन एक्स मान लिया। तीन एक्स क्यों माना है, क्योंकि इसका अनुपात तीन है, इसका अनुपात क्या है, तीन है, तो तीन एक्स मान लिया। और कोण बी को हमने क्या मान लिया, दो एक्स। इसको दो क्यों माना है, क्योंकि इसका अनुपात दो है। अब ये हमें पता है कि आसन्न कोणों का योग हमेशा 180 होता है। चूंकि आसन्न कोणों का योग, आसन्न कोणों का योग 180 डिग्री होता है, तो ये लाइन हम लिख सकते हैं, आसन्न कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो आसन्न कोण कोण ए प्लस कोण बी बराबर क्या हो जाएगा, 180 हो जाएगा। अब ए कितना है हमारा, तीन एक्स है, और बी कितना है हमारा, दो एक्स है, और टोटल कितना है 180। तो तीन एक्स और दो एक्स कितने हो जाएंगे, तीन और दो पाँच एक्स हो जाएंगे, और बराबर में 180 है। तो यहाँ से एक्स का जो मान आएगा एक सौ अस्सी बटे पाँच यानी सोलह आ जाएगा, सोलह पंजे अस्सी। तो एक्स का मान कितना आ गया यहाँ पे, सोलह आ गया। अब देखिए ये जो सोलह है, ऐसा हम क्या करेंगे, x का जो मान है हम यहाँ पे रख देंगे, तो a का मान कितना आ जाएगा, अतः यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिख देता हूँ, अतः कोण ए, अतः कोण ए बराबर कितना हो जाएगा, तीन गुणा एक्स। देखिए तीन एक्स है और एक्स का मान कितना आया है सोलह, तो सोलह तीन अड़तालीस, यानी ए का मान कितना आ जाएगा, अड़तालीस आ गया। और बी का मान कितना आ जाएगा, कोण बी का मान देखिए दो गुणा सोलह, सोलह दूना बत्तीस, यानी बी का मान कितना आ गया, बत्तीस आ गया। तो ए और बी का मान आ गया, यानी ये तो आ गया अड़तालीस, फोर्टी एट, और ये थर्टी टू। अब ये हमें पता है कि ए बराबर किसके होगा, सी के होगा। कोण ए बराबर किसके होगा, कोण सी के होगा।
क्यों होगा? क्योंकि ये कैसे कोण है, सम्मुख कोण है, आमने सामने के कैसे हैं, सम्मुख कोण है। और ए का मान हमने निकाल लिया है 48, तो सी का मान भी कितना आ जाएगा, 48 आ जाएगा। ऐसे ही ये जो बी है, बी किसके बराबर होगा, डी के, तो कोण डी किसके बराबर होगा, कोण बी के, और बी का मान हमने निकाला है 32, तो कोण डी का मान कितना आ जाएगा, 32 आ जाएगा। तो देखिए ए का मान, बी का मान, सी का मान और डी का मान, चारों मान आ गए। तो इस तरह से हमको ये सॉल्व करना था। अगला देखिए, तो बच्चों अगला क्वेश्चन है, किसी समांतर चतुर्भुज के दो आसन्न कोण क्या हैं, बराबर हैं, मतलब दोनों की माप क्या है, सेम है, और समांतर चतुर्भुज के सभी कोणों की माप ज्ञात कीजिए, यानी सभी कोणों का हमें ना जो है मान निकालना है। तो देखिए क्या कह रहा है कि दो आसन्न कोण क्या है, बराबर हैं, यानी पहला कोण हमने x मान लिया, पहला कोण क्या है, x मान लिया, तो इसका जो आसन्न कोण है ये वाला, ये भी क्या होगा, x ही होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये आसन्न कोण क्या होते हैं, क्या, क्या होते हैं, बरा सॉरी आसन्न कोण क्या दे रखे हैं इसने, बराबर कह दिया है। सवाल में क्या किया है, आसन्न कोण क्या है, बराबर हैं। यदि ये x है तो ये भी x होगा। अब हमें ये भी पता है कि इसका सामने वाला कोण क्या है, c है, तो ये x है तो ये भी x होगा, क्योंकि सम्मुख कोण क्या होते हैं, बराबर, और इसका सम्मुख कोण ये है तो ये भी x होगा। और हमें ये भी पता है कि किसी चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 होता है, तो हम क्या लिखेंगे, चतुर्भुज, चतुर्भुज के चारों कोणों का योग, चारों कोणों या चारों अंत्य कोणों का योग का योग 360, 360 डिग्री होता है। तो ये हम जानते हैं। अब देखिए चारों कोणों का योग यानी x plus x plus x plus x बराबर क्या होगा, 360 हो जाएगा। इसका मतलब एक एक्स, दो एक्स, तीन एक्स और एक चार एक्स, तो चार एक्स बराबर क्या हो जाएगा, 360 हो जाएगा। तो यहाँ से x का मान कितना आ जाएगा, 360 बटे चार, चार नाम छत्तीस यानी नब्बे, यानी x का मान कितना आ गया, नब्बे आ गया। अब देखिए x का मान नब्बे है, यानी ये भी नब्बे, ये भी नब्बे, ये भी नब्बे और ये भी नब्बे, यानी चारों का जो मान है वो कितना आ गया, नब्बे आ गया। यानी कोण ए बराबर कोण बी बराबर कोण सी बराबर कोण डी बराबर कितना आ गया, नब्बे डिग्री आ गया। तो ये किस क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए। तो बच्चों अगला क्वेश्चन है, संलग्न आकृति एच ओ पी ई यानी एच ओ पी ई दे रखी है, और ये क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है जिसमें एक्स, वाई और जेड का मान हमको ज्ञात करना है और साथ में कौन सा गुण लगाया है उसका नाम भी हमको बताना है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं।
तो बच्चों सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं ये क्या है, एक समांतर चतुर्भुज दे रखा है एच ओ पी ई। अब यहाँ पे समांतर चतुर्भुज है जिसमें x ये जो कोण है वो ये वाला जो कोण है एच वाला पूरा जो कोण है वो क्या हो जाएगा, दोनों कोण का योग कितना हो जाएगा, 180 होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये आसन्न कोण है, मतलब x का जो मान है और जो h का मान है, कोण h का मान है और कोण x का मान है, उन दोनों का योग कितना होगा, 180 होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये आसन्न कोण है। कैसे कोण है ये? आसन्न कोण है। अब x का मान हमें पता नहीं है, प्लस h किस किस से मिलकर बना है, ये पूरा जो h है वो किससे बना है, एक तो z से बना है, प्लस किससे बना है, 40 से बना है, यानी 40 डिग्री से बना है, और बराबर में क्या है, 180। अब देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो x है, x plus Z, x का मान भी हमको नहीं पता है और z का मान भी नहीं पता है, तो x plus Z बराबर कितना हो जाएगा, 180 माइनस ये 40 इधर आ जाएगा, और x plus Z का मान कितना आ जाएगा, एक, एक सौ अस्सी में से एक चालीस घटाएंगे तो 140 आ जाएगा। तो इसको हम समीकरण नंबर एक दे देंगे। अब यहाँ पे देखिए ये क्या है, ये क्या है, पूरी सरल रेखा है, सीधी रेखा कितनी होती है, 180 की होती है। तो इन दोनों का योग, ये जो O कोण है ये वाला और ये 40 डिग्री 70 डिग्री, इनका योग क्या होगा, कोण O plus 70 degree बराबर क्या हो जाएगा, 180 हो जाएगा। इन दोनों का योग क्यों होगा, क्योंकि ये क्या है, सरल रेखा है, ये क्या है, एक सरल रेखा है और सरल रेखा 180 डिग्री की होती है। तो यहाँ से कोण O है वो कितना आ जाएगा, 180 में से 70 घटाएंगे तो कोण O कितना आ जाएगा, 150 का, सॉरी कितना आ जाएगा, आठ सात पंद्रह, कितना हो जाएगा, 80 का, कितना आ जाएगा, 80 का आ जाएगा। तो कोण O 80 का आ गया। अब ये जो कोण O है, ये जो कोण O है वो x के बराबर होगा। कोण जो O है, देखिए कोण O है वो x के बराबर होगा और O कितना है हमारा 80 का, तो x भी कितना आ जाएगा, 80 का आ जाएगा। क्यों आएगा अब ये 80 का, क्योंकि देखिए ये वाला कोण और ये वाला कोण कैसे है, ये सम्मुख कोण है। कैसे कोण है, सम्मुख कोण है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे सम्मुख कोण, और सम्मुख कोण कैसे होते हैं, बराबर। तो यहाँ से x का मान 80 आ गया। अब x का मान ये 80 आ गया और x का मान हम क्या करेंगे, इस समीकरण में रख देंगे, इस समीकरण में रख देंगे। तो हम क्या करेंगे, x का मान समीकरण एक में रखने पर, तो हमने एक में रख दिया, तो देखिए x की जगह पर हम क्या रख देंगे, 80 प्लस जेड बराबर 140। तो यहाँ से जेड का मान कितना आ जाएगा, 140 माइनस अस्सी हो जाएगा, ये 80 इधर आ जाएगा तो, और यहाँ से देखिए जीरो और चौदह में से आठ घटाएंगे तो छः, यानी एक सौ साठ, सॉरी साठ बचेगा। क्या बचेगा, साठ बच जाएगा। तो अब देखिए जेड का मान साठ आ गया, जेड आ गया, एक्स आ गया। अब देखिए ये जो बाई है, ये जो बाई का मान है वो किसके बराबर होगा, तो यहाँ पे ये समांतर रेखा है और समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काट रही है, तो तिर्यक रेखा में जेड की जो आकृति बनती है, देखिए ये वाला जो जेड बन रहा है, ये वाला जो, या फिर ये समांतर रेखा है, तो इसमें देखिए ये जो जेड बन रहा है, देखिए मैं पेन घुमा रहा हूँ ऐसे ऐसे और ऐसे, तो जेड की आकृति में जो अंदर बनते हैं यानी बाई और ये चालीस क्या होगा, बराबर होगा, यानी कोण बाई बराबर क्या हो जाएगा, चालीस आ जाएगा, या फिर बाई, बाई बराबर क्या हो जाएगा, चालीस आ जाएगा। क्यों आ जाएगा, क्योंकि एकांतर कोण, एकांतर कोण है ये, किसके बराबर होगा, ये इसके बराबर मैं लिख देता हूँ, देखिए ये बराबर होगा ई, ई एच पी के, ई एच और पी, ये वाला कोण, देखिए ये वाला कोण ऐसे जा रहा है ना, ई एच पी के कोण, यहाँ पे लिख देता हूँ, देखिए कोण ई एच पी के और बाई, यहाँ से बाई का मान चालीस डिग्री आ जाएगा, तो बाई चालीस, जेड साठ और एक्स अस्सी हो जाएगा। अगला देखिए बच्चों, यहाँ पे थोड़ी सी गलती है, देखिए इसको करेक्शन कर लीजिए। एक सौ अस्सी में से सत्तर घटाते हैं तो एक सौ दस बचते हैं, ये एक सौ दस आएगा, क्या आएगा, ओ बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ दस हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक सौ दस, यानी x का मान कितना आ गया, एक सौ दस आ गया। x का मान क्या आ गया, एक सौ दस आ गया। अब x का मान हमने यहाँ पे रखा तो ये एक सौ दस है, ये क्या है, एक सौ दस है, तो एक सौ चालीस में से एक सौ दस घटाएंगे तो तीस आएगा, क्या आएगा, तीस आ जाएगा। तो जेड का मान तीस आ जाएगा और वाई का मान तो चालीस है, वाई का मान क्या है, चालीस, तो वाई का मान चालीस, जेड का मान तीस और एक्स का मान एक सौ दस हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे जो घटाने में क्या है, गलती हो गई थी, तो अब ये क्या है देखिए सॉल्व हो गया। अगला देखते हैं। तो बच्चों अगला क्वेश्चन है आठवां, आकृतियां दे रखी हैं जी यू एन एस और आर यू एन एस, दोनों क्या हैं, समांतर चतुर्भुज हैं। तो यहाँ पे एक्स और वाई का मान ज्ञात करना है। तो देखिए ये पहला है और ये दूसरा है, तो चलिए इनको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हमने समांतर चतुर्भुज की एक प्रॉपर्टी बताई थी, एक गुणधर्म बताया था कि जो समांतर चतुर्भुज होता है उसकी आमने सामने की जो भुजाएँ होती हैं वो समान होती हैं। तो ये क्या हो जाएगा, पहला जो क्वेश्चन है उसको हम सॉल्व करते हैं। चूँकि समांतर चतुर्भुज, इस लाइन को लिख लेता हूँ, तो मैंने लिख लिया है आमने सामने की भुजाएँ समान होती हैं, मतलब ये 26 है तो इसके सामने की भुजा क्या है, ये वाली थ्री वाई माइनस वन, यानी थ्री वाई माइनस वन के बराबर की भुजा क्या हो जाएगी, 26 हो जाएगी। तो यहाँ से थ्री वाई बराबर क्या हो जाएगा, छब्बीस प्लस एक, और वाई का मान क्या हो जाएगा, सत्ताईस बटे तीन हो जाएगा, क्योंकि ये गुणा में है तो इसके बटे में आ जाएगा, छब्बीस और एक सत्ताईस हो जाएगा। तो यहाँ से वाई का मान क्या आ जाएगा, नौ आ जाएगा। तो वाई का मान क्या आ गया, नौ आ गया। और दूसरा ये तीन एक्स है वो किसके बराबर होगा, अठारह के, यानी तीन एक्स बराबर क्या होगा, अठारह के, तो एक्स बराबर अठारह बटे तीन यानी छः आ जाएगा। तीन छः अठारह, तो एक्स का मान छः आ गया, तो एक्स का मान छः और वाई का मान नौ आ जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए। तो बच्चों अगला क्वेश्चन, अगली प्रॉपर्टी क्या होती है इसकी, कि जो इसके जो विकर्ण होते हैं वो क्या होते हैं, समद्विभाजित करते हैं, एक दूसरे को समान काटते हैं। मतलब यहाँ से ये जो कट रहे हैं पूरे विकर्ण वो क्या होंगे, बराबर होंगे। मतलब ये वाला जो विकर्ण है वो इस वाले विकर्ण के बराबर होगा, मतलब ओ एस ओ यू के बराबर होगा और ओ आर ओ एन के बराबर होगा। इसका मतलब क्या हो जाएगा कि x plus Y बराबर किसके हो जाएगा, सोलह के हो जाएगा। इसको हम समीकरण नंबर एक दे देंगे। और दूसरा जो समीकरण है y plus सात, वाई प्लस सात ये वाला जो विकर्ण है वो किसके बराबर होगा, बीस के बराबर होगा। तो यहाँ से y का मान कितना आ जाएगा, बीस माइनस सात, और y का मान कितना आ जाएगा, तेरह। तो बीस में से सात घटाएँगे तो तेरह। अब y का मान हमने समीकरण एक में रख देंगे, तो y का मान एक में रखने पर, तो एक में रखेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, x plus Y का मान तेरह है और बराबर सोलह, तो x का मान कितना आ जाएगा, सोलह माइनस तेरह, तो x का मान कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। तो x का मान तीन और y का मान तेरह हो जाएगा। तो इस तरीके से ये इसका पहला और दूसरा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए। तो बच्चों अगला क्वेश्चन है नवा, दी गई आकृति आर आई एस के तथा सी एल यू ई, ये क्या है, दोनों समांतर चतुर्भुज हैं। तो x का मान ज्ञात करना है, मतलब यहाँ पे दे रखा है, ये पूरी आकृति दे रखी है जिसमें दो समांतर चतुर्भुज हैं। देखिए एक तो ये वाला है और एक ये वाला है, तो इसमें क्या है, हमको ये x का मान निकालना है। तो देखिए कैसे निकालेंगे, तो बहुत ही सरल है ये। इसमें हम देखिए एक यहाँ पे देख सकते हैं ये आकृति हमने बना ली है। इसमें जो ये x बन रहा है, ये वाला x है, इस x का मान हमको निकालना है, जिसमें ये वाला जो मान है वो 70 डिग्री का दे रखा है और ये दे रखा है 120 डिग्री का। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि ये वाला अगर ये समांतर चतुर्भुज है, ये वाला देखिए हम किस समांतर चतुर्भुज को देख रहे हैं, C L U E, C L U E में ये 70 है तो ये भी 70 होगा। क्यों होगा? क्योंकि सम्मुख कोण है। तो हम क्या करेंगे, चतुर्भुज सी एल यू में देखिए सॉल्व करते हैं इसको नमे को, तो चतुर्भुज सी एल यू ई में, सी एल यू ई में कोण एल, कोण जो एल है वो किसके बराबर होगा, कोण ई के बराबर होगा, जो कि कितना है, 70 डिग्री है। 70 डिग्री क्यों है? क्योंकि ये सम्मुख कोण है, बराबर क्यों है, सम्मुख कोण है। तो हमारे पास कोण ई आ गया, एक तो 70 डिग्री आ गया, और इसके बाद देखिए ये 120 है। अब यहाँ पे ये वाला जो कोण है, ये वाला और ये वाला कोण एस वाला, तो कोण ई वाला और एस वाला, इन दोनों का योग कितना होगा, 180 होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये दोनों कोण कैसे हैं, आसन्न कोण या संगत कोण हैं। तो अब हम कौन सा चतुर्भुज ले रहे हैं, चतुर्भुज, चतुर्भुज कौन सा लिया है हमने, R I S K, R I S K, R I S K में। अब आर आई एस के में हम क्या ले रहे हैं, कोण जो के है, कोण के, कोण के बराबर किसके होगा, कोण एस के, कोण एस के बराबर होगा, जो कि कितना है, के कितना है, 120 का है। तो के 120 का है तो ये भी 120 का हो जाएगा। इसका मतलब कोण एस बराबर क्या हो गया, 120 हो गया। अब देखिए हमने दो चीज़ निकाली है, एक तो ई निकाला है, मतलब एक तो हमने ई निकाला है और एक एस निकाला है। अब हमें पता है, देखिए ये त्रिभुज बन रहा है, ये छोटा सा ये वाला जो है त्रिभुज बन रहा है, और त्रिभुज में देखिए तीन कोण होते हैं, एक तो एक्स कोण है, एक ई कोण है और एक एस कोण है, और तीनों कोणों का योग क्या होता है, त्रिभुज के 180 होता है। तो वही चीज़ हम लगाएंगे, चूंकि यहाँ पे देखिए आप नीचे से लिखना, मैं साइड में लिख रहा हूँ, चूंकि त्रिभुज, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होता है, 180 होता है। अब 180 होता है मतलब कोण एक्स, कोण ई प्लस कोण एस प्लस एक्स बराबर 180 हो जाएगा। ई कितना निकाला है हमने 70 का, और एस कितना निकाला है 120 का, और एक्स हमें ज्ञात करना है बराबर 180। अब देखिए एक्स का मान कितना आ जाएगा, 120 और 70 190 हो जाएंगे। 120 सॉरी ये 120 सॉरी इनका योग देखिए के प्लस इनका योग, इनका योग 180 होगा। क्या होगा, एक, 180 इनका योग होगा, क्योंकि ये कैसे कोण है, संग, संगत कोण है, ये कैसे कोण है, संगत है। तो यहाँ से कोण एस का मान कितना आ जाएगा, देखिए के का मान कितना है 120 है, देखिए के का मान कितना है 120 है, प्लस कोण एस बराबर 180। तो यहाँ से एस का मान कितना आ जाएगा, देखिए 120 इधर आके क्या हो जाएगा, घट जाएगा, तो 180 में से 120 घटाएंगे तो 60 आ जाएगा। एस का मान कितना है, 60 है, कोण एस का मान कितना है, 60 है। तो यहाँ पे थोड़ा सा ये गलती हो गई थी, इनका योग क्या है 180 होगा। क्यों होगा देखिए एक बार और बता देता हूँ, इन दोनों का योग कितना होगा 180 होगा, के का और एस का, क्योंकि ये कैसे कोण है, आसन्न कोण या संगत कोण है, तो वही चीज़ हमने की है। तो यहाँ से एस का मान 60 निकाल दिया। अब देखिए एक्स का मान 60 और 70 कितने हो जाएंगे 130, तो 180 में से 130 घटाएंगे तो एक्स का मान कितना आ जाएगा, 50 आ जाएगा। तो एक्स का मान 50 इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, तो बच्चों अगला क्वेश्चन है, बताइए कैसे यह एक समलंब चतुर्भुज है, इसकी कौन सी दो भुजाएं समांतर हैं। तो समलंब चतुर्भुज क्या होता है, ऐसा चतुर्भुज जिसमें एक जोड़ा क्या होता है, समांतर होता है, मतलब दो भुजाएं समांतर होंगी और बाकी दो भुजाएं क्या हैं, अलग-अलग होंगी। तो इसकी परिभाषा को सिद्ध करने के लिए हम कैसे सिद्ध करेंगे, तो सबसे पहले देखिए इसको सिद्ध करने के लिए सबसे पहले तो यह आपको पता होना चाहिए समलंब चतुर्भुज का एक जोड़ा क्या होता है, समांतर होता है। और दूसरी बात क्या है, दूसरी बात यह है कि यदि, यदि कोई दो समांतर रेखाएं हैं, यदि कोई दो समांतर रेखाएं हैं और यदि उनको एक तिर्यक रेखा काटती है, उनको एक तिर्यक रेखा काटती है, तो ये वाला जो कोण है, अंदर जो कोण बनते हैं ये वाले, ये वाले जो कोण हैं, इनका योग हमेशा क्या होता है, 180 होता है। ये जो कोण अंदर बनते हैं इनका कोण, इनका जो मान है वो 180 होता है। अगर ये 180 बैठ रहा है, अगर ये इनका योग 180 बैठ जाता है तो मतलब क्या होता है, ये भुजाएं कैसी हैं, समांतर हैं।
तो यहाँ पे कैसे प्रॉपर्टी लगती है, अगर इनका योग 180 है तो भुजाएँ क्या होंगी, समांतर होंगी, और यदि ये समांतर हैं तो इनका योग 180 होगा। तो ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, मतलब अगर समांतर हैं तो योग 180 होगा, और यदि 180 योग है तो भुजाएँ कैसी होंगी, समांतर होंगी। अब इसमें क्या है, हमें पता नहीं है, इसमें हमें ये पता नहीं है कि ये समांतर हैं कि नहीं हैं, लेकिन यहाँ पे ये जो कोण है एम और एल, इनका योग क्या दे रखा है, 180 निकल के आ रहा है। इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, समांतर रेखा हो जाएँगी, मतलब ये वाली रेखा कैसी हो जाएँगी, समांतर। तो कैसे करेंगे इसको सॉल्व, तो हमें क्या है, देखिए यहाँ पे हमको दे रखा है कोण एल, चूंकि कोण एल प्लस कोण एम बराबर कितना है, देखिए जोड़ेंगे हम एक सौ प्लस अस्सी बराबर कितना निकल के आ रहा है, 180। अब इन दोनों का योग क्या निकल के आ रहा है, 180 निकल के आ रहा है, इसलिए ये क्या हो जाएगा, देखिए ये भुजाएँ ये वाली जैसे ये, ये रेखाएँ जा रही हैं और इनको एक तिर्यक रेखा काट रही है, जिसमें इन दोनों का योग एल और एम का योग कितना है, 180 है। इसलिए क्या हो जाएगा, जो के एल है वो समांतर हो जाएगी एम एन के। अब देखिए एक जोड़ा समांतर हो गया, और किसी भी चतुर्भुज का एक जोड़ा अगर समांतर हो तो वह क्या हो जाएगा, समलंब चतुर्भुज हो जाएगा। अतः के एल एम एन एक समांतर चतुर्भुज है, समान सॉरी समलंब चतुर्भुज है, समलंब चतुर्भुज है। तो इस तरीके से हमने क्या है, इन दोनों का योग 180 निकाल दिया, और 180 होते ही ये क्या हो जाएँगे, एक दूसरे के समांतर हो जाएँगे। अब यहाँ पे दूसरा जो सवाल है वो कह रहा है कि आकृति 3.33 दे रखी है, जिसमें हमको मेजर ऑफ सी यानी कोण सी का हमें माप निकालना है। तो यहाँ पे देखिए सी का मान कैसे निकालेंगे, तो वही अब क्या है इसमें, चूंकि ए बी समांतर किसके दे रखी है, ए बी समांतर किसके दे रखी है, सी डी के। अब मैंने अभी अभी बताया है यदि दो, यदि दो भुजाएँ समांतर हैं, दो भुजाएँ समांतर हैं तो इन कोणों का योग कितना होगा, 180 होगा, मतलब कोण बी, इसलिए कोण बी प्लस कोण सी का मान कितना होगा, 180 होगा। बी का मान 120 दे रखा है, सी का पता नहीं है, तो हम क्या करेंगे, सी का इस 120 को इधर लेके आएँगे तो 180 माइनस 120 हो जाएगा, तो कोण सी का मान कितना आ जाएगा, 120 कितना आ जाएगा, 60 आ जाएगा, 80 घटाएँगे तो साठ आ जाएगा। तो इसका मान आंसर क्या आ गया, साठ आ गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। तो बच्चों इसका अगला और आखिरी सवाल है, आकृति तीन पॉइंट चौंतीस दे रखी है जिसमें P तथा S की जो माप है वो हमें ज्ञात करनी है और साथ में क्या दे रखा है, जो एस पी है यानी एस पी जो भुजा है वो आर क्यू के क्या है, समांतर है, मतलब ये भुजा इसके समांतर है। तो चलिए हमको P और S का मान निकालना है, कैसे निकालेंगे। तो बच्चों एस पी समांतर आर क्यू के दे रखा है, मतलब ये भुजा इसके समांतर है। तो दो भुजाएं अगर समांतर होती हैं तो क्या होता है, दो भुजाएं अगर समांतर हैं और तिर्यक रेखा काट रही है तो ये वाला कोण इसके बराबर होगा, सॉरी ये वाला कोण और ये वाला कोण, इनका योग कितना होगा, एक सौ अस्सी होगा। मतलब देखिए ये कितना है, एक सौ तीस दे रखा है। तो हम, हमका पता है कि कोण Q plus कोण P का मान कितना होगा, इनका योग एक सौ अस्सी होगा, क्योंकि देखिए ये समांतर रेखा है और इसको ये क्या है, तिर्यक रेखा काट रही है। तो ये अंदर वाले जो कोण है, ये वाला कोण और ये वाला कोण, इनका जो योग है वो कितना होगा, एक सौ अस्सी होगा। तो यहाँ से Q का मान, कोण Q का मान कितना है, एक सौ तीस है, प्लस कोण P बराबर एक सौ अस्सी। तो यहाँ से कोण P का मान एक सौ अस्सी माइनस एक सौ तीस, यानी कोण P का मान कितना आ जाएगा, पचास आ जाएगा। तो कोण P का मान आ गया। ऐसे ही ये भी एक तिर्यक रेखा है, ये भी इसको काट रही है इस समांतर रेखा को, तो ये वाला जो कोण और ये वाला कोण है, इनका जो योग है वो भी क्या होगा, एक सौ अस्सी होगा। मतलब कोण आर प्लस कोण एस का मान भी एक सौ अस्सी होगा। अब हमें पता है जब ऐसा जो चिन्ह होता है, ऐसा चिन्ह किसका होता है, नब्बे डिग्री का, मतलब आर का मान नब्बे है और एस का हमें ज्ञात करना है और टोटल क्या है एक सौ अस्सी है। तो एस का मान यहाँ से कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी माइनस नब्बे, तो एस का मान भी कितना आ जाएगा, नब्बे आ जाएगा। तो एस का मान नब्बे और पी का मान पचास आ गया। तो पी और आर का किसका निकालना है, पी और एस का, तो पी और एस का क्या है, निकल के आ गया। तो बच्चों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, दोस्तों को शेयर कर देना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना, ताकि जब भी वीडियो आएगी तो आपको मैसेज पहुंच जाएगा। Thank you.